Hello everyone, welcome to my channel. तो आज के जो पार्ट होने वाला है ना, बहुत ही लवी डवी होने वाला है, क्योंकि इसमें बाइटिंग और डॉक्टर जियांग एक दूसरे को कन्फेस करेंगे कि वो एक दूसरे को लाइक करते हैं। तो हम लोग आगे का पार्ट शुरू करते हैं। यहाँ पर जो जियांग की रियल मदर रहती है उसको लाए रहते हैं पुलिस कंप्लेन करने के लिए। तो यहाँ पर बाइटिंग उसको कंफर्म करता रहता है कि डोंट वरी आंटी, मैं भी आप ही की तरह था, पर इस जेल से मुझे निकाला किसने, डॉक्टर जियांग ने। वो आपकी हेल्प करेंगी यहाँ से निकलने के लिए। तो आंटी बहुत ज़्यादा डरी रहती है और वो बोलती कि नहीं, मेरी मदद कोई नहीं कर सकता, कोई भी नहीं। तो यहाँ पर पुलिस बोलते रहते हैं कि डॉक्टर जियांग, आपने जितने भी बताए थे हमें, उन सबसे देख के लगता है कि इनको बहुत ही ज़्यादा इंजरी हुआ है और मेंटल स्टेबल भी, और हम इसके कारण इनके जो हस्बैंड है और उनके बच्चे हैं उस पर एक्शन ले सकते हैं। हमारे पास जितने भी सोर्सेस रहेंगे हम अपने सर से पूरी कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर जियांग बोलता है कि आई अंडरस्टैंड बट प्लीज़ थोड़ा जल्दी करना, मैं नहीं चाहता कि वो लोग बच जाए इस चीज़ से। तो यहाँ बस बहुत सारे कॉल्स रहते हैं, वो किसी और के कॉल्स नहीं, उसके फादर्स के कॉल रहते हैं कि वो उसके कॉल को रिसीव नहीं कर रहा है, वो चाहते हैं कि उसकी मॉम है, यानी कि डॉक्टर जो जियांग है, रियल जियांग, उसकी मॉम को वापस लेके आ जाए। तो यहाँ पास बाइटिंग बहुत ही डर रहे थे कि डॉक्टर जियांग, आपके फेरमेंस आपके फेरमेंस से स्टेबल नहीं है क्या, हर जगह पे आपके फेरमेंस फैल रहे हैं, क्यों? इसलिए कि आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ले रहे हैं। उसको समझ नहीं आता रहता है कि क्या मेरे फेरमेंस, और बोलता है कि नथिंग, ऐसा कुछ नहीं है, मैं केयरफुल रहूँगा इस चीज़ के लिए। और बाइटिंग, मुझे तुमसे कुछ डिस्कशन करना है, क्या हम बातें कर सकते हैं? यहाँ पर बोलता है हाँ, क्या बातें करना है? तो यहाँ पर जियांग बोलते हैं कि बाइटिंग, क्या होगा यदि मैं अपने सारे पैसे जो कंपनी में रहते हैं उसे मैं डोनेट कर दूँ ओमेगा के लिए? आई I mean mean, ये बहुत ही अच्छा आइडिया है ना। तो ये सुन के बाइटिंग बहुत ही खुश हो जाता है, बोलते हैं क्या ये तो बहुत ही अच्छा आइडिया है, आपने ही डिसाइड कर लिया क्या? तो यहाँ पर जियांग बोलते हैं कि हाँ, वैसे भी मुझे जो जॉब है इंटर्नशिप में, उसमें भी मुझे पैसे मिल रहे हैं, बहुत ही अच्छा है, और हमारे घर के खर्चे भी चल सकते हैं, ये बहुत ही हमारे लिए ईजी लाइफ रहेगी। तो यहाँ पर जो बाइटिंग रहता है वो खुश होकर बोलता रहता है कि हाँ, मैं भी हार्ड वर्क करूँगा और मेरी भी जो सैलरी आएगी मेरी जॉब से, फ्यूचर में मैं आपकी हेल्प करूँगा doctor
So doctor Jiang don't worry, आप टेंशन ना लो और ब्राउन शुगर का भी बहुत अच्छे से ख्याल रखूँगा। तो यहाँ पर जियांग इस तरह की बातें सुन के बोलता है कि ओके ऑल राइट, तुम जो करना चाहो वो कर सकते हो। और यहाँ मन में सोचता रहता है कि बहुत टाइम बाद मैंने उसके चेहरे पे ऐसी सनशाइन देख रही हूँ, मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरा लाइफ बेटर है। आई I mean mean, उसके साथ ऐसा लग रहा है कि मेरी लाइफ सच में बहुत ही स्मूथ चल रहा है।
और फिर कुछ टाइम बाद ऐसे ही लाइफ धीरे धीरे करके चलने लग जाती है। यहाँ पर उससे डॉक्टर लिन का कॉल आने लगता है और सडनली वो डॉक्टर लिन का कॉल पिकअप करते ही यहाँ पर डॉक्टर लिन बताने लग जाते हैं कि बाइटिंग जियांग यांशु का तबीयत बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो रहा है क्योंकि उसका अभी हीट साइकिल चल रहा है। मुझे नहीं पता तुम कहाँ हो, पर जल्दी से जल्दी हॉस्पिटल आ जाओ इमीडिएटली। हमें उसे आइसोलेट करना पड़ गया क्योंकि उसका जो फेरोमोन्स है वो आउट ऑफ कंट्रोल होते जा रहा है और हमें समझ नहीं आ रहा है एग्जैक्टली क्या करना चाहिए। क्या तुम आ सकते हो यहाँ पर? और ऑब्वियसली यदि जिंगयांशु की बात है तो बाइटिंग लेट हो जाए ऐसा हो ही नहीं सकता। वो क्लास ख़त्म होने का इंतज़ार नहीं करता, वो जल्दी से जल्दी हॉस्पिटल पहुँच जाता है। यहाँ पर डॉक्टर ने उसे समझाते रहते हैं कि उसका फेरोमोन्स बहुत ही ज़्यादा डेंजरस होते जा रहा है, हमें समझ नहीं आ रहा था और उसका जो कॉन्सेंट्रेशन है फेरोमोन्स के लिए वो भी इतना ज़्यादा लेवल का बढ़ गया जिसे हमें कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। तो यदि तुम वहाँ जा भी रहे हो तो तुम्हें अपनी सेफ्टी का ध्यान खुद रखना पड़ेगा और यदि ऐसा कुछ हुआ तो तुम्हें बाहर निकलना पड़ेगा। तो यहाँ बस बाइटिंग बोलता रहता है कि हाँ वो ऐसा कुछ नहीं करेगा मेरे साथ, वो बेस्ट अल्फ़ा है इस दुनिया का, तो वो मेरे साथ ऐसा कुछ नहीं करेगा। हमें दिखाया जाता है कि जिंगयांशु
जिंगयांशु को एक बेड पे लिटाया गया है और उसकी बॉडी को पूरा कवर किया गया है बेल्ट के थ्रू ताकि वो हिले डुले ना, और उसे बहुत ही टाइट बंद कर दिया है। यहाँ पर वो मतलब उसको होश नहीं रहता है, फिर भी वो बोलता रहता है कि बाइटिंग बाइटिंग। तो यहाँ पर बाइटिंग आके बोलता है कि हाँ मैं आपके पास हूँ, और उसके हाथ को होल्ड करने लग जाता है और ये मन में सोचता रहता है बाइटिंग आप हमेशा मेरे साथ ही, जब भी मुझे ज़रूरत थी इस टाइम मेरी है कि मैं आपके साथ रहूँ और मैं अपना ये फ़र्ज़ ज़रूर अच्छे से निभाऊंगा। तो उसको समझ नहीं आता रहता है कि वो किस टाइप से हेल्प कर सके। तो यहाँ पर धीरे धीरे करके उसकी बातें सुन के डॉक्टर जियांग को होश आता रहता है और वो सोचता रहता है कि नहीं ये बाइटिंग नहीं हो सकता और ये यहाँ क्यों कर रहा है, आई I mean mean, यहाँ क्यों आया है। और वो अपने आइज़ को ओपन करते हुए बोलता है कि इट्स डेंजरस, तुम्हें पता है ना, तुम्हें यहाँ नहीं आना चाहिए था, तुम जल्दी से जल्दी जाओ, यहाँ से जाओ। यहाँ पर उसके हाथ को होल्ड करते हुए बाइटिंग कहता है नहीं मुझे आपके पास रहना है, मुझे आपके साथ रहना है ताकि आपको बेटर फील हो सके। मैं बस चाहता हूँ कि आप अच्छा महसूस करें, आपको कोई तकलीफ़ ना हो कि आप बहुत दर्द में हैं डॉक्टर जियांग। तो जियांग बोलता है कि नहीं मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है, बिल्कुल पेन का एहसास नहीं हो रहा है, तुम जाओ यहाँ से। यहाँ पर बाइटिंग बोलते हैं झूठ कहें कि तुम झूठ बोल रहे हो राइट। यहाँ पर वो रोने लग जाता है। जियांग बोलता है कि हे बाइटिंग तुम रो क्यों रहे हो, ऐसे मत रो, तुम्हें पता है ये और गंदा है, तुम्हें रोते हुए देखना मेरे लिए। यहाँ पर बाइटिंग बोलता है नहीं नहीं मैं रो कहाँ रहा हूँ, वो थोड़ा सा कचरा चला गया होगा आग पे, ठीक है वो आर्सर से आया हूँ ना मैं, इसलिए आप सो जाइए, रेस्ट कीजिए। और वो चलने लग जाता है। तो यहाँ पर उसको रोकते हुए कहता है नहीं मुझे नींद नहीं आ रहा है, या तुम थोड़ी देर रुक नहीं सकते मेरे साथ, मुझसे बातें करो, ये बहुत रेयर केस है ना कि हम दोनों एक दूसरे से बात कर सकें। बाइटिंग बहुत ही खुश हो जाता है, बोलता है कि हाँ ठीक है तो चलो बातें करते हैं।
यहाँ पर वो स्कूल की इन्फॉर्मेशन देते रहता है कि वो क्या हुआ, आज कैसे उसने एक अल्फ़ा को क्या किया है, उसके फ्रेंड लोग ने वो क्या खाया है, वो हर चीज़ डिटेल देता रहता है। अरे यहाँ पर से सोचता रहता है कि ये कितना बोरिंग है ना कि मैं आपको स्कूल के डिटेल्स दे रहा हूँ। तो यहाँ पर बाइटिंग बोलता है कि ऑनेस्टली मुझे बहुत ही अच्छा लगा कि तुम अपने जो स्कूल टाइम है उसके बारे में मुझे बता रहे हो। तो बहुत ही ब्लश करने लग जाता है और बोलता है कि बाय द वे इतने ज़्यादा बात करने के लिए तो है नहीं, क्यों ना मैं आपको अपने चाइल्डहुड के बारे में बताऊँ, वैसे ये थोड़ा इंटरेस्टिंग हो सकता है। तो फिर वो बताने लग जाता है कि मेरी फैमिली में सिर्फ मैं ही एक ओमेगा था, बाकी मेरे जो भी सिबलिंग थे वो सारे अल्फ़ा थे। मुझे बहुत ही अजीब से ट्रीट करते थे। उन लोग को सबको पता था कि मुझे स्ट्रॉबेरी बहुत पसंद है खाने में, पर कोई भी मुझे स्ट्रॉबेरीज नहीं देता था। सब अल्फ़ा जो भी मेरे सिबलिंग्स थे वो सारे खा लेते थे। मुझे समझ नहीं आता था कि मेरे साथ ऐसा बिहेव क्यों करते हैं। धीरे धीरे वक्त बीतता गया और मेरे पेरेंट्स मुझे मेरे ग्रैंड मदर के पास छोड़ के चले गए और उसके बाद मेरी ग्रैंड मदर ने ही मुझे पाला है। मुझे आज तक समझ नहीं आया कि मेरे पेरेंट्स जो मेरे बायोलॉजिकल थे वो लोग मुझे छोड़ के कैसे चले गए। यहाँ पर सब बहुत ही ज़्यादा उदास हो जाता है। यहाँ पर जियांग बोलते हैं कि डोंट बी सैड, जब तुम घर चलोगे तो मैं तुम्हारे लिए स्ट्रॉबेरी का बड़ा पैकेट लेके आऊँगा जिसे तुम खाना एंजॉय करके खाना, उसमें बहुत ही ज़्यादा स्वीटनेस रहेगा। और यहाँ पर बाइटिंग हंसते हुए कहता है कि ओके। यहाँ पर वो सोचने लग जाता है कि सच में मेरी लाइफ में कितने मूड स्विंग हुए हैं। आई मीन जब तुम मेरे बारे में जानोगे, मेरे चाइल्डहुड के बारे में जानोगे, तुम्हें बहुत ही अजीब लगेगा। वैसे सच कहूँ तो मेरा बचपन भी उतना अच्छा नहीं रहा है। तो यहाँ पास वो सोचने लग जाता बाइटिंग, पर आप तो इतने बेस्ट हैं, आपकी लाइफ कैसे हो सकती है। तो बताने लग जाता है जिंग यांशु कि जो मेरे पेरेंट्स थे वो बहुत ही स्ट्रिक्ट थे। आई I mean mean, मेरे जन्म के टाइम ही उन लोगों ने प्लान कर लिया था कि मुझे किस टाइप की लाइफ जीनी है, कैसे करना है, आगे कैसे बढ़ना है इस यंग एज में ही। और मेरे जितने भी लाइफ के मोमेंट थे उन्होंने सारे चीज़ को कंट्रोल करने की कोशिश की। इवन मैं सोसाइटी में कैसे दिखता हूँ वो लोग सिर्फ मुझे ट्रॉफ़ी की तरह इस्तेमाल करते थे। मैं कितना भी अच्छे मार्क्स लेकर आऊँ उन्हें सेटिस्फाई नहीं कर पाता था। वो लोग हमेशा मुझ पर गुस्सा करते रहते थे और कहते कि जिंगयांशु तुम यूजलेस चाइल्ड हो, तुम ऐसे कैसे कर सकते हो और तुम डिज़र्व ही नहीं करते हमारा बेटा कहलाने के लिए। वो उस यंग एज में ही वो इतना ज़्यादा ह्यूमिलेट हो चुका था, इतना एम्बेरसिंग मोमेंट देख चुका था कि उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसकी लाइफ कहाँ चली जा रही है और वो उस जगह से निकलना चाहता था और उसे कभी लाइफ में प्यार मिला ही नहीं। उसे समझ नहीं आता था कि नॉर्मल दुनिया क्या होती है, प्यार क्या होता है। और इतने में ही बैटिंग कहता है कि doctor Jiang it's not your fault, आप बहुत ही अच्छे पर्सन हैं।
आपको वंडरफुल पर्सन है, आपको लाइफ में भी प्यार मिलेगा और यू नो व्हाट, आप अपनी लाइफ में सेट भी होंगे, मैं आपको कभी भी नीचे नहीं रखूँगा। तो यहाँ पर बोलता है क्या कहा तुमने, बाइटिंग। और यहाँ पर बाइटिंग कांपने लग जाता है कि उन्होंने मैं ये क्या कर दिया, क्या जिंगयांशु समझ गया है? और वो उसके बेड के ऊपर चढ़ जाता है और बोलता है कि मैं आपको बहुत टाइम से लाइक करता हूँ, मतलब मुझे समझ नहीं आ रहा है, और यदि आपको चाहिए तो मैं आपको रिवॉर्ड भी दे सकता हूँ इसके लिए। और यहाँ पर जिंगयांशु बोलता है कि बाइटिंग तुम्हें क्या कह रहे हो। यहाँ बस बाइटिंग आंखों में आंसू लेते हुए कहता है कि एक्चुअली मैंने कहा ना मैं आपको बहुत बहुत पसंद करता हूँ, बहुत समय से, क्या आप मेरे साथ रहना पसंद करेंगे? आई I mean mean, मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा और मैं आपको बहुत ही अच्छा ट्रीट करूँगा, बिल्कुल आपके पेरेंट्स की तरह नहीं। डॉक्टर जियांग क्या आप इसके लिए ओके हैं? यहाँ पर जियांग मुस्कुराते हुए कहता है कि फूल, तुम्हें पता है मैं तुम्हें तुम्हें बहुत बहुत पसंद करता हूँ, बहुत ज़्यादा। और यहाँ पर बाइटिंग बोलता है क्या? यहाँ पर उन लोग को दोनों को समझ नहीं आता रहता है और वो लोग एक दूसरे के हाथ को होल्ड करके बहुत ही खुश रहते हैं। और यहाँ पर जियांग रहता है कि बाइटिंग मैं भी तुम्हें बहुत पसंद करता हूँ, क्या तुम मेरे साथ रहना पसंद करोगे? बाइटिंग मन में सोचता रहता है कि ये तो वंडरफुल है कि मैं डॉक्टर जियांग के साथ रहूँगा और ये तो और ज़्यादा अच्छी बात है कि डॉक्टर जियांग मुझे लाइक करते हैं, कहीं ये सपना तो नहीं। हर वो अपने आप को पिंच करने लग जाता है, बोलता है कि अ इट्स हर्ट, यानी कि ये ड्रीम नहीं है, ये सच में ड्रीम नहीं है। और यहाँ पर जियांग बोलता रहता है कि ऑब्वियसली ड्रीम नहीं है, अब ये सक्सेसफुल कन्फेशन हो गया है और मैं तुम्हारा बॉयफ्रेंड बन गया हूँ, तो क्या मुझे एक विक्ट्री किस मिल सकता है? एक्चुअली मैं मूव नहीं हो सकता हूँ ना, देखो ना मुझे किस तरीके से बांध के रख दिए हैं। और यहाँ पर बाइटिंग बोलता है कि डॉक्टर जियांग ऑफ कोर्स, उससे पहले वो आगे कुछ करें, यहाँ पर जो उसका फेरोमोन्स है वो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है। यहाँ पर डॉक्टर लीन आके लेके चले जाते हैं, बाइटिंग का बोलते रहते हैं कि बाइटिंग तुम्हें यहाँ नहीं रुकना चाहिए, डेंजरस है। यहाँ पर बाइटिंग बोलते रहते हैं कि नहीं मुझे उसके साथ की ज़रूरत है, मुझे उसके साथ रहने दो और उसे मेरी भी ज़रूरत है। यहाँ पर जियांग बोलते रहते हैं कि बाइटिंग बाइटिंग तुम मत जाओ, मुझे छोड़ के बाइटिंग मत जाओ। फिर भी डॉक्टर लीन उसे समझाते रहते हैं कि देखो अभी उसका फेरोमोन्स का जो है हाई हो चुका है, तुम कुछ देर वेट करो या फिर तुम घर जाओ, पहले तुम रेस्ट करो फिर आना उसके बाद। यहाँ पर बाइटिंग बोलता है कि नहीं मुझे उसके जगने का इंतज़ार करना है और मन में सोचता रहता है कि मुझे वो फिर से सुनना है, मुझे वो फिर से सुनना है जो उसने अभी कहा, मैं उसका इंतज़ार करना चाहता हूँ। तो अभी ना जो उन दोनों ने कन्फेशन किया है ना, उसके बाद जो उन लोग की लाइफ है बहुत ही अच्छी स्मूथ चलने वाली है।
और इसके जो नेक्स्ट पार्ट आने वाला है उसमें उसका जो क्यूट मोमेंट है, हैप्पी मोमेंट है, वो सारी चीज़ें दिखाते जाएंगे। तो आज का क्यूट पार्ट यहीं ख़त्म होता है। I hope you like this video. Thank you, bye bye.